मिस्त्रों पज्यारों साल बाद ये आपनी जंता खर्म की और करवट बदली है करवट अभी खड़ी हुई नहीं खड़ी तो उती दिन होगी चीश तक कूबर को उस नए तिहाज के निर्मान करने में पंभी ते ज्याद से ज्यादा धर्मते में आए इस नया तिहाज थे मर्याना पुर्षोतंत्री राम की मन्निर का निर्मान I appeal to you, Ram Jyoti will give you all the inspiration needed for the betterment of the life. All what is needed for the betterment of life is only Ram. If there is no Ram, there is no survival. For that purpose Ram Janma Bhoomi Ram Janma Bhoomi Ram Janma Bhoomi Ram Janma Bhoomi actually belongs to Hindus It's all Hindu only We are all Hindu and we are supporter of Hindu Do you think this will become Ram Janma Bhoomi? Definitely, 100% What are you doing? I am doing my business Oil business Are you going to go to Ayodhya? Yeah How long do you go? Well, that depends on my booking How many people will go here? Well, not less than 50,000 The Is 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 बाबरी मस्जिद का निर्माण आयोध्या में सन 1528 में हुआ उसके तक्रीबन 50 साल बाद तुलसी दास ने रामचरित मानस लिख कर रामकथा को आम लोगों तक पहुँचाया उन्नीसवी सदी तक अयोध्या नगरी राम मंदिरों से भर गई इन में से कई मंदिरों का ये दावा रहा कि राम यहीं जन में है इस समय तक अंग्रेजों के पैर भारत में जम चुके थे पर वे हिंदू मुस्लिम भाई चारे से अपना तख्ता पलट जाने का खत्रा महसूस करते थे शायद इसी लिए अंग्रेज इस अफवाह को हवा देने लगे कि मुगल शहनशाह बाबर ने बाबरी मस्जित का निर्माण राम जन्म भूमी मंदिर को तोड़ कर किया था आपसी तनाव के बावजूद हिंदू मस्जित के प्रांगण में राम चबूतरे पर पुजा करते रहे जबकि मुसल्मान मस्जित के अंदर नमाज पढ़ते रहे इस समझोते का अंत 1949 में हुआ जब कुछ हिंदूओं ने मस्जित के अंदर खुस बैठ कर राम मूर्तियां रख दी डिस्टिक्ट मजिस्ट्रेट केके नईयर ने दंगा फसाद की आशंका जाहिर करते हुए मूर्तियों को वहां से हटाने से इंकार कर दिया बाद में वे जनसंग में शामिल हो गए और संसत सदस्य भी बने मस्जित को सील बंद कर मामला कोट में दरज कर दिया गया कसम खा रहे हैं कि कोर्ट का फैसला जो भी हो वे मस्जिद की जगह एक भव्य मंदिर का निर्मान करेंगे। दुनिया भर से राम शिलाएं और चंदा एकठा हो रहा है। उधर विडियो अभियान मस्जिद में राम जी के चमतकारी रूप से प्रकट हो जाने का दावा कर रहा है। तेज दिसंबर की रात मैंने देखा कि बाबरी मस्जिद में यका यक चांदी से भूटी। और उस तेज रोशनी में मैंने देखा कि एक चार-पांस साल का बेहत खूपसरत लड़का खा है। जब बेहोशी तूटी तो मैंने देखा कि सदर दर्वाजे का ताला टूटकर जमीन पर पड़ा था। सियासन पर बूत रखा हुआ था। और लोग आर्थी उतार है। 22 दिसंबर उन्नी सु अनन्चास की रात्री में भगवान श्री राम लाला आयोध्या में अपनी जन्म भूमी पर प्रगट हुए। मगर मस्जिद में हुए करिश्मे की वास्तविक्ता कुछ और ही है। अयूध्या में अभी वे महंत जिन्दा हैं जिन्होंने राम मूर्तियों को मस्जिद के अंदर रखा था। महंत राम सुभग दास्ति महराज सास्त्री अखिल भारतिय रामानन समप्रदाय के प्रधान मंत्री। यह प्राइबेट महंत भी हैं और उस ट्रस्ट के सरवाधिकारी हैं आपने स्री राम जर्म भूमी के अंदर स्री राम जर्लाजी का प्राकट उस्व किया था वहां कौन सा डेट है, कौन सा तारीक है, कौन सा सन है आप बताने का शट करें 23 दिसंबर 1849 23 दिसंबर 1949 इस्वी में आपने श्री राम लला जी का प्राकट उठसब किया था और वहां बाबरी मस्जिद ने भगवान का अबदार हुआ था आपके बार आपके उपर भी कोई अरगनाइजर था उस निक्ति में परदान नईयर सहाब थे केके नईयर जो यहां के डीयम थे और 1949 से लगातार पृतमा रखी गई है तब से नहीं हटाई गई अभी तक महांतराम सुअग दास्जी सास्त्री जी जो आप सामने में है आपने ही रखी थी आज हमारे और भी सहज हुई थे के बल में नहीं था तो इस मूर्ती रखने का काम आपको कैसे उसके बारे में आपने कैसे सुचा यह तो सुपने रूप हुआ उस सुपने को साकार किया मूर्ती रख के गौर्णमेंट ने आपके नाम से वारंट जारी किया था वो वारंट का नकल में इस समय आपको मौजोद है में दिखा सकता हूँ आपको जेल से कैसे निकलाए जेल से कर वो जमानत पर रिहा हुए मुकद में चले और मुकद में से आप फिर बड़ी हो गए नईर सहाब ने निरने दिया कि जब तक इस केस का फैसला नहो तब तक इस सब बड़ी कर दिये जाए मेरा जो प्रारण भी काम था ठी भगवान राम उसमें अस्थापित हो इस सिद्धान्त लेकर जितना काम करना था मैं किया अभी बोलने पर मुझे गवर्मेंट बंद भी कर सकती है इसलिए मैं बोलता हूं नहीं बाबरी मस्जिद के बुजर्ग इमाम और उनके बेटे वही दिन याद करते हैं सन्वन्चास की रात में जब मेरे फादर हाजी अब्दुलगफार साहब इशा की नमाद पढ़ने के लिए गई थे तो उस वक्त नमाद पढ़ा के घर जब वापस आए तो सुबा जुमे के दिन फजर की नमाद पढ़ाने इनको जाना था फिर तो उतनी में मौज़न रात में आया जो वहां मज़िद में रहता था सफाई करने वाला ज़रू देने वाला उसने बतलाया कि हमारे हाँ मज़िद के अंदर तो मूर्ती रख दिया है बेरागियों ने तो इन्हों ने काया कि अच्छा ठीक है हम चल रहे हैं वहां ऐसा कैसे हो सकता है जब वहां आए तो डियम ने वादा किया कि आप इस जुमे की नमाज कहीं अलग पढ़ लीजे और उसके बाद में हम दो चार जुमे में इसका फैसला करके आपके हवाले कर देंगे फिर आप इसमें नमाज पढ़िएगा तो यह उसी जुमे का इंतजार आज तक कर रहे है हमारे यहां के डिप्टी कमिशनर साथ इनका नाम है नईयाद इन्हों ने उसमें बूत रखा दिया रात को और जब सुभा की नमाज पढ़ने गए लोग तो नहीं जाने दिया गौर्डमेंट के तो आप जानते भी किसी को जो वहां सुभा नमाज पढ़ने आरे उसमें तैनात यहां मुकरर्र थे आजान देने वाला अलग और नमाज पढ़ने वाला इसको पेसिमाम कहा जा आप तक आप लोग अभी यही नहीं समझ सके अब क्या समझने आए है अब तो यह मामिला बहुत दूर पकड़ गया ना आप तो साब अब जेर गवर है वहां अदालक में दुनिया खलफशार हो गया खुदा मालूम कितने लोग नजर आतश हो गये कितने लोग मौत के अब तो हमारी बात जोंट पुछाए कर आप पुछ गई अब हमारी बात क्यों पहुचावे वाला नहीं है और ना हमरी बात मकोनों ताकत है आज यतनी नफरत पैदा कर दी गई है कि जनाब हमारी सूर से लोग बेजार हैं 1986 में दोनों संप्रदायों के कटर पंथियों को खुश रखने के लिए सरकार ने एक और तलाक शुदा मुसल्मान औरत से रख रखाव का हक छीन लिया तो दूसरी और बाबरी मस्जिद के दर्वाजे हिंदूओं के लिए खोल दिये विरोध में मुसल्मानों ने बाबरी मस्जिद एक्शन कमिटी का गठन किया लेकिन उनके कटर रुख के जवाब में हिंदूओं का फिरका परस्त गुट हिंसा पर आमध हो उठा दंगों में 2500 से ज्यादा लोगों की जाने गई लाल दास जी विवादास पद राम जन्म भूमी के कोर्ट नियुक्त पुजारी है तो एक राजनीतिक मुद्दा है विश्व हिंदू परस्त ने जो कारिकरम चलाया है मंदिद तो बनाने के लिए कोई रोक नहीं था फिर हमारी है ऐसा कोई बिधान नहीं है कि हम भगवान को अलग हटागर के किसी जगा रखे जाएं क्योंकि भगवान जहां विराजमान हमारे होते हैं हम उसको मंदरी ही मानते हैं हमारे हिंदू परमपराई है चाहे हो किसी भी मकान में रख दिये जाएं तब भी हम उसको मंदरी ही कहते हैं क्योंकि भगवान जहां बिराजमान हो मंद्री होता है. फिर अलग से मंद्र बनाने का कोई आउचित नहीं, अगर अलग से भी बनाया जाता, तो उस इमारत में जो समय भगवान बिराजमान हैं, हम उसको तोड़ना भी नहीं चाहते हैं. और जो लोग तोड़ना चाहते हैं वो इस मामुद्दे को लेकर तोड़ना चाहते हैं कि पूरे हिंदुस्तान में एक तनाव की इस्तिती पैदा हो और हिंदू मत जो है हमारे प्रक्ष में हों उनको यह चिंता नहीं है कि कितना अब आज जन संगार हुआ कितने लोग मारे जाएंगे कितने खटेंगे कितनी बर्बादियां होंगी या जो मुस्लिम बाहुल छेत्र में हिंदू रहते हैं उनकी क्या प्रस्तिति होगी हमारे देश के सामें तमाम ऐसी समय से आए है कि 1949 से आज तक किसी मुसल्मान ने वहां कोई अवरोध नहीं पैदा किया लेकिन जब इनोंने यह नारा दिया कि बावर के शंतानों से खोन का बदला लेना है तब पूरा देश जो है उद्दंगा ग्रस्त हो गया और कम से कम हजारों लोग इसमें मारे गए मौत के घाट उतार द मंद्रों को जो जागीरें दी आज जान की घाट में माफी नामा मिला हर्मान गड़ी के बहुत से भाग मुसल्मानों की बनाई हुए हैं फकीर राम जी का मंद्र मुसल्मानों का माफी नामा है यह तमाम जो जागीरें मुसल्मानी शाषकों त्वारा मंद्रों में दी गई और अमीर अली और वावाराम चरंदास की जो समझोते थे कि हम हिंदू और मुश्लमान दोनों एक मिल करके रहेंगे उसी जनम भूम के पार्ट में दो भाग किया गया कि एक तरब मुश्लमान निवाज पढ़ेंगे, एक तरब हिंदू पूजा करेंगे ये सारी बातें जो थी उस पर इन लोगों ने पानी फिर दिया हिंदू लेहर का लाभ उठाते हुए भाजपा की लूख सभा में सीटें दो से बढ़कर 85 हो गएं 1990 में भाजपा नेता लालकृष्ण अडवानी में रथ जैसे सजी एक एर कंडिशन टोयोटा गाड़ी में रथ यात्रा शुरू की 10,000 किलोमीटर लंबी ये यात्रा मंदिर निर्मान के लिए कार सेवक जुटाते हुए 30 अक्तूबर को अयोध्या पहुँशने वाली है देखते बाबर के अरमान निजा कर मानेंगे अरमान मिटा कर मानेंगे जो खेल रही है आगन में इस बेल कुचल कर मानेंगे हम मंदिर निर्वाही बनाएंगे काशी मत्रा बाकी है बच्चा बच्चा राम का निर्म भुमी के काम का बच्चा बच्चा राम का जो भाषन चल रहा है ना तो वही सुन रहे हम लोग तो वही गरिप के लिए क्या करते हैं ये लोग अब हम लोग आएसे पुपायरी को रहते हैं मुल्चिपाइड़ते आती तोड दालती कि क्या करेंगे बारिस में बच्चे लोग लेके सोते ठेशन में जाते हैं तो भगा देते हैं पूलिस लोग अब एक क्या होग रहा है ये बाषन अब बाषन चल रहा है ना अब हम को क्या मालूम उतना मालम रहता तो बता जीए पड़ेले इंसान नहीं है, क्या करेंगे, वो क्या चल रहा है, क्या नहीं हमको मालूम दिने, मालूम रहता है तो पड़ेले इंसान है। और मंदर महीं पढ़ेगा। आज बातकाम नहीं पताया, तो मैंने एक अख़बार में मोटी मोटी खबर देखी, यहां के कुछ बरिश्ट नारिकों ने मेरे नाम एक फुली अपील की है, जिसमें कहा है, यह अज़वानी वांड अफ कमीनल गायस। मैं तो जो जानता हूँ, कि यूँ तो शरारत करने के लिए चाहलों भी कर सकते हैं, लेकिन कम से कम इस यात्रा के कारणा किसी भी प्जार की घर्पर नहीं होगी, यह मुझे विश्वास है, और यह यात्रा, रिस्पॉंसिबिलिटी के साथ, उत्रदाइकों के साथ, लेकिन जिश्चेर के साथ, क्या विक्रत शित्वरवाद हमको स्विक्यार नहीं है। आश्वासनों के बावजूद, रथयात्रा के दौरान, हिनसात्मक घटनाओं में कई लोगों की जाने गई, मगर रथ बढ़ता गया। त्यारी तो देखिए रहे हैं, बहुत धुम्दाल से हो रही है, उनके स्वागत के लिए हम लोग त्यारी कर रहा है। सरकार के कहने से मंदिल और मस्जीद का निर्मान नहीं होता है, यह धरम की बात है और पबली का अपना अटूप विश्वास की बात है। यह लिए है। इसलिक घुलकर की मैदिल और मेरा है। आप यह मंदिर में हो तो जिन रहे है। वे उसको मुसल्मानों बाये तोड़के बनाया उसको तो हम आने को तैयार नहीं है यह लोगों का कहना है कि यहां पर दंगा फसाद होने के संभाव ना आयसका देखेंन demographic वह रहाल वां है हो तो कुछ के इसका प्रवाह gef़ें नहीं है है अगर होगा तो हम भी तैयार है हम सांती साथ यह लेकिन अगर मेरे समय को रुका आएगा उसको छोड़ेंगे इस जाउनर को याँ आप आप अपसे जाच के हैं मार्णा फरृड में दो जाब फरृड बैकवर्ड फरॉड फरॉड में साव जिसको बने शोड़ते हैं बनिया कैसरी बन कि सब्सक्राइब तो संग बना है आरेसिस हुआ हैं उसके बाद विशन्दू पर्सग न कर भांते एक बसेश करके रामजन bhoomi के मुद्ध पर बनाया गया जैसे यूध्यूध है विशन्दू परिशत का बचंग डल को भाषाठी य Suffinnt आप या काम करते हैं वह भी लॉग कर रहे हैं लॉग कर रहे हैं कि वह कानिफ और आप अपने अलगर कि कान से हैं टकाने एलेक्टिक की निलेक्टिक कुछ कर सकते हैं उसके साथ कि इसे उसके साथ मारकवीड का समय आया तो मारकवीड के आजयागा बात्चीत का समय और बात से काम चल जाता है तो तो बात से ही हम लोग निपट लेंगे, तुसके साथ हम लोग बात दो करके मार्पिट करने के लिए भी तक परे रहेंगे, जो भी हमारे हिंदु धर्म के बिरोधी हो, जैसे कुछ मुस्लिम लोग है, कुछ अपने ही हिंदु लोग है, जो कि हम लोग बादा पहुंचाते हैं, हिंदु धर्म के विश्चते हैं, तो राम जी का जन्म कहा हुआ था, इसके बारे में कोई प्रमान है? इसके बारे में प्रबंड है जो रामाहंड में बहुत सारे बाते हैं उसको दस्टावेज भी प्रस्तूत किया गया है तो राम जी का जन्म कौनसी शताफमी में हुआ यह तो परानिक बाते हैं इसको बताना तो हमारे लिए जरा सा समभू होगा आम जी कंजन कहां हुआ ये मालूम है मगर कब हुआ ये नहीं मालूम नहीं तीथी कभी से में कोई जानकारी मुझे देना असंभव लगता है अब अब बता सकता है नहीं बता सकता है क्योंकि एक इतियासिक विसेह और इतियास में आपने आपको पिरो देने वाला ही व्यक्ति उसको उसके बारे में कुछ बता सकता है नहीं आपने पढ़ा होगा नो में अभी हमारा पस्ट यह रहे जाए हमने अभी उतना कुछ पढ़ा नहीं है और लो में मेरे ख्याल से ऐसा कुछ मिलेगा लो में अपने जैसे धर्म गुरु अगरा बताते हो नहीं पताते हैं अज राम जी करें है कितने साल पहले हो अजार वर्शं की पुरु इसका इतियास की पुरह इस है त्रेता त्रेता है इतियासे अधनी की इतियास से इसका पता हम नहीं कर सकते है दिखाए पर इखिशन का है आउ आ रादियाओ आपको दाना है आही नहीं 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 पर अपको आराम से आराम से आपको धन्यवाद है नियसे देखाब आशे दिये हाथ भीन लगाने ना पर ने कर रहे हैं आपको तरशन करना है उसको आर्थी देखाना है आ रहा है ना उदर से रामजना भूमी को आर्थी देखना है अच्छा शेवा करना है अच्छा तो जो भी मोटर गाड़ी आती है वहां दर्शन कराते हैं जी नहीं राम जनम भूमी करते हैं ये तीछे आते हैं जी जी कि मंदिर आएगा उदर से पूरा मंदिर हां ट्रक से उदर से ट्रक में मंदिर आ रहा है आएगा आएगा जो लिखा हुआ है कि अधिकारियों को अडवानी जी की ओन से खात धन्यवाद आपने बहुत अच्छे ये सामने गाड़ी रहेगी सामने गाड़ी में रहेगी कोई गाड़ी हमने रचे सामने नहीं कर दो दो प्र है नहीं अधिकारियों कर दो आप दो है आज की तारीक में देख लीजिये जैसे ही हमारी विजे यात्रा बगवान राम जी की रख यात्रा लाल केशन अड़वानी जी लेके बंबाई पहुंचे वैसे ही जन्ता दल के 68 सदसे उन्हें इस्तिवा देने के लिए उनको अपील कर दिये वीपी सिंग को के वीपी सिंग साब आबढ़ जाएए और वीपी सिंग साब को देखिए मनल यो लोग की क्या वशक्ता थी आज की तारीक में आप सबसे सलाम अश्रुआ करते पहले दूसरे मसले हार कर दें लेकिन नहीं उनको अपने कुर्सी बचाने के चकर में मनल योग तोप दिया मनल आयोग के आधार पर सरकार ने निचले वरगों के लिए आरक्षन की नीती अपना कर उच्च जातियों का गुसा मोल लिया है यह गुसा भाजपा और राम मंदिर के समर्थन में परिवर्थित हो रहा है लेकिन शोशित वरगों में एक नई जागरूपता उभर रही है मैं गुंति निगरों की रहने वाली हूँ नाम मेरा भगान देवी है सिलाई के काम कपड़ा के दुकान भी है दोनों के दुकंदारी में करते हैं कि मजवरी खेतिवारी करते थे और खेतिवारी करते थे उपिन लोगों को जो मंदिरों बैट से हैं पुजारी लोग फूजा करते हैं उन लोगों के हम नोगरी करते थे और काट बिल करके देते थे तो खाते थे पेड़ भरते थे और जब गल्ला घर में भार ले तो कहां बाहर ही हटो आप छूत हो गल्ला हमारे घर आप आप छूत हो चलो भागो यहां से हमारे घर में कदम नहीं रखना क्योंकि उनके घर में आपके लाग चुका है और अगर हम उसके बाद में लोटिया चुना चाहे तो वह में लोटिया शुरे नहीं देंगे यह इस ती यह पहले कि थी हमारे बुजर्गों कि इसी तरह से सताया गया है इनी लोगने सताया मंदिर के पुजारी लोगने मगर अब क्या रहें कि अब आ सकते हैं अभी वहीं बात है यहां हम कास करने वाले 45 साल की मेरी उमर है आज कितने साल हुई जिस बख़त अंग्रेज गया है तो अगर तोड़ना जिसको रहा है तो वही से हटा दिया होते हैं नजाने कब बना आज हम चार्शाब चार्शा बार जद्ध्या जा चुके हैं और वहां पर मंदिर महिजित बराबर बना है तो जब नारा बोलते हैं कि हिंदू मुस्लिम भाई-भाई आपस में सब भाई-भाई तो जब भाई-भाई हो आज 40 साल और पताने के 30 साल पहले बना तो आब उसमें क्यों मंदिर तोड़ दे जाए कि महले तोड़ दे जाए तो दोनों बने रहां जैसे हम शीम कुछ भाई एक हीगा बखते हैं तो हम दोनों भाई रहें वह धी देउता हैं वह धी देउता है हम दोनों को मांते मुश्लिम भाई उसमें नमाज पढ़े हम उसमें तुंजा करें हमाई समझने ये आता है और एक बिगालने से कोई नतिज़ा हल नहीं हो लग होना है उस सवाय नुस्कान हो जनता पर नुस्कान हो लोग रध्यात्रा के खिलाफ अपना विरोद जाहिर करने पटना पहुच रहे हैं 43 साल के आजादी के बाद में भी महंगाई आज आस्मान को छू रही है बेकारी आज करोडो नव युवकों की है भूकमरी और गरीदी आधे से अधिक लोग आज भी उस लक्षमन रेखा के नीचे हैं यहाँ पर मिरक्षर्टा बीमारी चारो तरफ फैली हुई है मगर मालूम होता है पिछले कुछ महीनों से कि मानों इस देश में इन में से एक भी समस्या ऐसी है ही नहीं एक मात्र समस्या अगर कोई है तो वो है मंदिर और मस्जित की बिरत रगु बीरा के नाम पर एक रत पर चड़कर एक पक्ष के नेता उनका चुनाओं चिन्न कमल को लेते हुए और भारतिय जनता पारिटी का त्वज लहराते हुए देश बर में रत यातरा कम्त करते हुए गूम रहे हैं तो यह किसलिए घूम रहे हैं बीजेपी के लिए वोट बटोरने के लिए अगला चुनाओं अगर आवे तो 88 का 188 किस तरह किया जाए इस बात पर सोचने के लिए मैं यह कहता हूं कि उनके सारे ये रंगीन सपना चूर चूर होकर रह जाएंगे क्योंकि इस इसका बहुत बड़ा अश्रे इस देश में बसने वाले 85 प्रतिशत हिंदूओं को बेशक जाता है लेकिन ना महात्मा गांदी ना जवाहरलाल नहरू ना फासी के तक पर लटकने वाले हमारे वो सैंक्रो तमाम जो शहीद हुए उनमें से एक ने हिंदू राष्ट के लिए कि अपनी जान नहीं दी इस बात को भड़ाया नहीं जा सकता है मगर ताज्युक की बात है हट है मंदिर वहीं बनाएंगे वहीं बनाएंगे और मस्जिद तोड़ करके ही बनाएंगे इसमें राम की मर्यादा है अयोध्या राम का जन्मस्थल है माना ये बात हिंदूं का ए कि मुझे कोई कह दे अडवानी जी या कोई होर कि आयोध्या का वो कौण सा चपा जमीन है कि जो राम की याद से पुवित्रन नहीं ये मुझे को वो कह दे आयोध्या के कहीं भी जा करके आप मंदिर बना लीजिए हम मेंसे हर किसी ने हजार बार इस बात को मन्जूर किया कि मंदिर आप बनाएं बेशक आयोध्या में बनाएं बेशक भव्य बनाएं मगर ये हट न करे कि मस्जिद तूटने पर ही वो मंदिर बनेगा ये हट न करे हम मेंसे कोई लाल जंडे मानने वाले हो या कोई और भी हो हम सब धर्मों की श्रद्धा करते हैं एक धर्म की अस्मिता और अंकार के नाम पर दूसरे धर्म की अस्मिता और आस्था आप तोड़ नहीं सकते इस बात को ध्यान में रखिये दोस्तों हिंदु धर्म में सहिशनुता है असहिशनुता भी है मानोता भी है और जातपाद की ववस्था भी है और इसलिए वर्षों से संत और महंतों ने अनिक प्रकार के सुधार लाने के प्रहत्न किये जातपाद ववस्था के खिलाफ उन्होंने अपनी आवाज बुलंद की आज भी वो कायम बढ़ा हुआ है आज एक नया प्रहत्न चल रहा है कि इस देश के अंदर में जिनको प्रशासन से दूर रखकर कहा गया कि ये सिर्फ सेवा और चाकरी करने के सिर्फ इसी लायक है और किसी चीज के लायक नहीं है आज एक प्रेत्न किया जा रहा है कि देश के कारोबार चलाने में उनको भी हाद बटाने का मौका दिया जाए लेकिन वही ताकतें जो हिंदु धर्म के अंदर कठमुलापन कायम रखना चाहते हैं जंडा लेहरा कर मस्जिदें गिराना चाहते हैं वही लोग इस देश के अंदर में वरनाशनम और जातपात के नाम पर भी जो है तो आज कसमे खा रहे हैं और उसके प्रेत्न कर रहे हैं इनके चेहरों को देख लो इनको पहचान लो इनके मनोवृत्य को समझ लेओ और इसलिए मैं कहूंगा कि यहाँ पर यह सारी लडाईयां एक तरह से जुट गई हैं कि मस्जिद कायम रहेगी मंदिर जरूर बनेगा इतना ही कहते हुए मैं अपनी बात को समाब करता मैं कहूंगा देश द्रोहियो्स साउधान जाग उठा है यह तो पहले जिडोव्वाची है और ने रहे हूं उनके अबहें क自चे लिए के ले ने जारूर को समेक करते हम बनता है वोलो स्रीलाल कृष्णा अडवानी जी की सोगंद राम की खाते हैं एलके अडवानी जिन्दाबाद राम भक्त जिन्दाबाद और जोर से बोलिए भगवान श्री राम की आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार लोग कहते हैं कि आप अडालत का फैसला क्यों नहीं मानते अडालत क्या इस बात का फैसला करेगी कि यहाँ पर राम का जन्म हुआ था के नहीं हुआ था आप से तो इतनी आशा है बीच में मत पड़ो रास्ते में मत आओ क्योंकि यह जो रथ है लोक रथ है जरता का रथ है ज इतने मन में संकल पकिया हुआ है कि 30 अक्टोबर को वहाँ पर पहुंच करके कार सेवा करेंगे और मंदिर वहीं बनाएंगे, उसको कौन रोकेगा, कौन सी सरकार रोकने वाली है, यह मामला ऐसा है, जिसका समय पर सही निरने ले लेना चाहिए, मेरे साथ एक बार बड़े जो अक्तार की? इसकार! Good evening, the headlines Today's Baratbant sponsored by the BJP in protest against the arrest of Mr. L.K. Advani resulted in stray incidents of violence In Rajasthan, army was called out in Jaipoo City The decision followed incidents of arson, looting and stabbing Five persons, including one policeman were killed के सक्वार्ण के थे उसे के लिए बत्वाने से लिए वीज़ाने साथ परोगई वीज़ और इंगार्फ इंगूज कोज़ भाइव दीज आसे कुंस्ति हर्याना से में विधायतूं जंता दल से अभी आज मैं पार्टी से रिजेंड कर रहा हूं कि मंदिर बनना चाहिए क्योंकि मुसल्मान जो लोग हैं वो हमारे किरायदार हैं 1947 में पट्रेल जी लिए बात कही थी कि इन सालों को भगा दो कि महम दन्सकों हमने अपने घर खाली करा लेना है बाई फोर्स बाई हुकार बाई क्रुक हमने अपने मकान को खाली करा लेना है का तिए क्रा करेंगे मंतिर बनेंगा विजे राजे सिंधिया हमारी माताजी मातव राजे सिंधिया की माताजी मेरी माताजी अट savage हरी वाजपई एल का ल्टवानि विजे मलोतरा और आपके मलल फुरणा हमारे सारे भारत्य जंता पार्डी से मैं विधायक हूँ, एमेले हूँ, हरेना से, ताउती भी लाल के हाँ से लेकिन आज मैं मुलाहिम सिंग यादब के खिलाफ हूँ मुलाहिम सिंग यादब मुझा रेश्ट नहीं कर सकता, उसकी पावर नहीं पंडर चरंजी लालेंपी, करनाल से मेरे मा में हैं, शुश्मा सवराज, मेरी सगी पहन है आज मैं सरकार छोड रहा हूँ, इनके गुंडा पन से अरे बाबर कौन था, गुस्पैटिया था, अकबर कौन था, गुस्पैटिया था तो हमें बाबर को नहीं मानना, हमें राम को मानना है, जो कितने सालों से हमारे देश यह सोमरस है, इसका बहान बटबड़े देवतानों गिया, दर्योध ने किया, धरिदराष्ट्र ने किया, फिरिकर्ष्ण ने किया, तो यह सोमरस है कि इसको बहुने के बाद दमाः बढ़ता है। हम तो कहित है फैसला हुए वही ठीक है। पर अपना मजदिर बनाओ, हम लोग अपना आपना पंडिर बनाए, आप मने अपने भाई बनाए अवत कोई विसेश बाप में अब अब इतनी दोनों फरीकें में युद्धे है एक उसमें फायरा कुछ नहीं होगा बस नुकसान के अलावा का साइब है लगा जो लगाई हो ठनी तो पैसा लागी इधर से पैसा उधर नहीं पर्थ हमार लोग घटा है बस का है हमा लोगन का गला बखारी सस्ता है और और कोई चीजी सस्ती नहीं है सब गला हमारा लोगन सस्ता है और जत्ती भै सब महिंगाई है यह वाट अब हमेरे यहां पर कोई वो इसी बात नहीं है यह तो बाहर बाहर कर जो नहीं सब कि यह सब बाते देकार के लराई जग्रा करने वाहीं है अब बगल बना लिया अब कोई बाने जग्रा सांध करें लेकिन अब एक उठा वाली बात है तो बात लेकिन लराई वाली मतलब बात हो गई आप हिंदू है कि मसल्मा यह हम तो हिंदू तभी आप सोचते हैं कि यहां मंदिर नहीं तोटनी चाहिए विल्कुल क्यों भाई हमारे मंदिर बना होई कोई तोड़ा लागे तो हम कैसी बात तोड़ जया मंदिर अगर तुमको मसीद बनाना तो पान अलग बना लिए जिसे कि जञा इन ख़ी हमारे और मंदिर ठूट कर बना ही है कि आपमने लिए नहीं हूं कि उसमे में को नहीं है नई इस इसमें अग्डेम्यों कोई नहीं है कि ब्रह्मान कोई नहीं कि ब्रह्मान लोग तुछा थे मंदिर तूट के मंदिर बन जाए कि सीधा मामला उनका ही है आओ कुछ नहीं का मामला यह ही हुआ कि आप यहां कितने साल से हैं करिभ फईंकिष आप पुजारी है है क्या नाम है आपका महूंत भला नारस्त आप यह जो अभी हो रहा है इसके बारे में क्या सोचते हुआ बहुत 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 कि यहां पर मंदिर बहुत सारे हैं कि पुरानी जमाने के 5000 मंदिर रहे हैं आप तो घर-घर मंदिल यह जो दुखोंसरी बनाए यह भगवान को मंदिर बनवा लिए है और मस्जिद भी हैं यहां पुरानी महजे भी कक्काईबु आध जब अंग्रेजु की जमाना था तो मुसलमान भी काफिर था अवौद बवाद नहीं होता था अजुधा के जिमिधार मुसल्मान, जो अचन मिया नाम को था परियी अउधा के जिमिधार था यह अमावा कोठी है यह सब मुसलमानिक था यह सब पुरा महजिदे रहे यह मनी परवत है जो कम से कबरे कबर है वहां करीब कुटवाली के पीछे महजिद भी है वहां अनौगज के कबर है कि पन्टव करा कि पुनु परवड़ पंच ने दा यू तो यह वही राम जनब भूंके तब से बावाल बावाव शुरू है बसो जब adhere नियर सहाब रहे तब पहले कहां बवाल है भगवान जनम लिया था अभी दे मालूं कि यह घर में लिया कि वहां पर लिया कि वहां पर लिया कि वहां पर लिया मगा भगवान अजवधा में जनम लिया अभी कैसे कहो कि हम यही महजिदे में जनम लिया कि आज तक जो पूरे हिंदुस्तान के अंदर में इस तरह से दंगे फैलाएगे यह मात्रीव संपरदाइता का दंगा खुर्शी और पैसे के लिए फैलाएगे ना कि यह राम जनम्भूम के मैं तो यह कहना चाहता हूं मैं राम जनम्भूम मंदिर का पुजारी हूं मैं बिल हिंदु परशद के लोगों ने वहां पर एक माला भी नहीं चड़ाया भगवान की पूजा अर्चना तक उन लोगों ने नहीं करवाया वहां पर और कब बल्कि उन्होंने ब्योधान डाला हमने हाई कोट में रिड़ दायर किया और रिड़ दायर करके तब वहां की भोग अपना मकान बनाना शुरू किया और काफी जन्भानाओं को उन्होंने दोहन करके और बड़ी बड़ी विल्डिंगें तयार कर ली करोड़ों और रुपे इन लोगों ने गठा किया लाग विभिन बैंकों में ने डाला और लाखों रुपया नहीं ब्यक्तिगत अपने खा अब यहां जो लोग हिंदू राश्ट की बात करते हैं राम के नाम पर तनाव खेलाते हैं हिंसा करते हैं यह सब हुच जाद के लोग हैं और यह सब के सब शुवधाब होगी हैं इनमी त्याग और तपश्या और जन्मानस का हित लेश मात्र नहीं है यह केवल धार्मी भानों को भार करके और स्वयम को सुखशुद्धा में वो परणित की हुए हैं यह जन्हित की बात करी नहीं सकते हैं लेकिन आज बड़े-बड़े मठ हैं करोणों और वों की शंपत्ति उसमें हैं और हम पैदल छोड़ करके एरमेल से चलते हैं फस्किलास की ट्रिकेट पर चलते हैं यह कंडिशन के कमरे में रहते हैं तो जहां पर हम एक तरफ भावतिक बाद उस भावधिक बादी विवस् सोचते थे उस जगें हम उसको त्याग करके और हम भावतिक ब्यावधि व्यवस्ता में प्रून रूप से लिप्त हो चुके हैं तो हम भावतिक बाद की ही बाद सोचेंगे हम उसे पर हट नहीं सकते हैं तो यह आज के धर्माचारियों को कि आप क्या कहेंगे हम तो इनको भावधि व्यवस्ता का एक पोशक मानता हूं मैं यह जो पूजी पती कहते हैं कि हिंदू धर्म की रख्षा हिंदू धर्म की रख्षा है मैं कह रहा हूं कि यहीं पर देश के पूजी पतियों जो आज धर्म की आज असोग सिंगल कृस बात की जो कह रहे हैं कि हम बहुत ब अगर आप बड़े पूजी पती हैं, आपके पास पैसा है, आपके कहने में एक पूजी पती समधाय देश का है, तो उन पूजी पतियों से पैसा लेकर के उन गरीबों में लगाई आप, जैसे मदर ट्रेसा कर रही है, या और जिन धर्माचारियों ने किया है, और जो धर्मा मैं इंकम टेक्स डेपार्टमेंट में डेप्री कमिशनर हूँ, पिशले साल मार्च दो को मैंने विश्व हिंदू परिशद के जो अकाउंट्स हैं उनके बारे में जानने के लिए इनको सम्मंस जारी किये थे, अशोक सिंगल समेट जो लोग इनका हिसाब देखते हैं उनके में दिये गए थे, 24 घंटे के अंदर अंदर विश्व हिंदू परिशद का एक बहुत बड़ा डेमोंस्ट्रेशन 28 लोधी एस्टेट पर प्रधानमंतरी के बाहर हुआ, उसे दिन मेरा मदरास्ता बादला कर दिया गया और तब जो सरकार थी उन्होंने उस पूरी इंक्व को दबा दिया, फिर मुझे सस्पेंट कर दिया गया, विश्व हिंदू परिशद के बारे में दो तिन चीजें मुखे मुद्दे हम मैं देख रहा था, एक तो यह कि क्या इनके पास बाहर से पैसा आया है कि नहीं आया है, विश्व हिंदू परिशद ने Reserve Bank of India को अपलाई क कर दोड़ी परिशद नहीं के गये विश्व हिंदू परिशद नाम की एक संस्था है अमेरिका में जिसके करीब 200 ब्रांचिस हैं सारे अमेरिका में और ऐसी ही ब्रांचिस कैनेडा और इंगलेंड के इंदर है, जीन की संख्या करीब 1,00,000 से उपर सदस्यों की बताई जात ऐसा है कि इंकम टेक्स का रिटर्न किसी ट्रस को फाइल करना होता है तो उसको सारे अकाउंट्स की तफसील देनी होती है ये कानून है 30 अक्तूबर 1980 को अशोक सिंगल ने एक रिटर्न फाइल की जिसके अंदर उन्होंने उसके उपर तो लिख दिये कि हमको इतना पैसा आया और इतना पैसा हमारा गया है और मैं उसके सारी एक एक चीज़ का बयान दे रहाएं कि कहां से पैसा है कहां से नहीं हाएं वो सारी बयान जो था रिटर्न से गयब था उनकी फाइल में जो सारे कागज जो कहते हैं हमने बना इसक्त की उसकी आस तक डूपलिकेट्स तक नहीं दी ग tabs और इनके कई ऐसे नेताओं के खिलाफ हमारे इंफॉर्मेट से हमारे पास इंफॉर्मेशन ला रहे थे इनका जगड़ा भी हुआ विश्विंदू परिशद की नेताओं का आपस के अंदर की एक करोड सियासाट लाख रुपए जो शेला नियास पे खर्चा हुआ वो सारा उसमें काफी भोगस था उसमें लोग पैसा खा गए हैं ये बातें महाँ पे जगड़ा हुआ फिर नई कमीटी बनी लेकिन उसके बाद फिर एकदम ये पूरा विश्विंदू परिशद ने जब देखा कि ये बिलकुल इंक्वारी नोगों की कन्विक्शन के अंदर निकल सकती है क्योंकि इमके पास ना तो किसी तरह को हिसाब था तो उन्होंने सरकार के उपर निश्चित तावर पे दबाव डाला मार्च आट को कि इसको या तो किया जा नहीं तो हम सरकार से अपना समर्थन वापिस ले लेंगी ये बार बार ये बोलते हैं विश्विंद के आया था वापिस तो इसी ख्याला से आया था कि शायद देश के लिए कुछ करूँगा लेकिन इस देश में होना है मैंने अम्बिया पास किया था अमेरिका से मैं सब छोड़के अपना काम छोड़के मैं इंदुस्पान चला आया था यहां अगर एक कानून इंप्लिमें अगर जो कानून पाले आफिसर के साथ यह किया गया जो मेरे साथ हुआ है तो इसका यही नतीज़ है कि देश के अंदर कानून हमेशा के लिए खत्म होगे मैं तो इस अमस्ता मेरे को मेरे को कोई उमीद नहीं है कि ऐसे कुछ इस देश का कोई होगा भविश्य मैं चाहता ह सब्हूं की तो इसके बाद किसे ने आपके ऊपर डवा डाला या घंगिया वगरा ती हाँ मेरे को दो बार दो लोगों ने धंगियां दी मैं उनके नाम नहीं देना चाहता है वे नहीं कहा आपने आगए जबादी तो हम आपको आपको जान मार देंगे आपको जान से हो जगा पैसे वाला गरीक जरील जरी जो है जलालत जो है सब जगा गुझ गजगई है और फिरम का उसका नाम देना यह थो बहुत गलत बात है थरम तो बिलकूल ही नहीं है गलचनी इस पीकरश्यzięki Sansman शडंदरे सरे राख के लंदू हितका कांप करेगा भिप्पित कंप अर्फñंदरी राğभ याएगा तीस अक्तूबर को हिंदु पहुशेगा, सर्जु में एक बुंद जल नहीं रहेगा, वो खून की धारा से नदी बहेगी, और साड़ा अजुद्या रक्त रंजित हो जाएगा, हल्दी घाटी अजुद्या बनेगी, यह इंपाल का मैदान अजुद्या बनेगा, जल्यन कांद का हुदा रना युद्या परस्तोत होगा, बोलो राम जन्म भूमी की जै, कासी विश्वनाथ की, मारेंगे मर जाएंगे, मारेंगे मर जाएंगे, मारेंगे मर जाएंगे, मारेंगे, मर जाएंगे, मारेंगे, मारेंगे, मर जाएंगे, मारेंगे, मारेंगे, मारेंग सरकारी प्रतिबंध उन पर भी लग गया है जो सिर्फ परिक्रमा करने आए हैं कौन ती थियात्री है और कौन मस्जिद तोड़ने आया है पहचानना मुश्किल है कर दोगा कर दोगा कि हमारी माउथ होगी मुझे मालूम होती है मेरी हर्सांस मुझको आखरी मलूम होती है मौथ है कल क्या होगा अब यह मैं बोल रहा हूं अभी सांस निकल जाए खतम लेकीन जैपूर को जला दिया फूंग दिया बरबात कर दिया सारा भारत हमरा जला ऐसी एक प्राब्लम पर प्रावना खराब कर दीगे इंदुस्तान की भारत वर्ज की कि इसका जवाभी नहीं मिलता है पेकर्म करने तो हम तमाम मुसलमान जाते थे शोकिया कुछ यारी दोस्ती में वहीं क्या फर्क्रमा करने पानी पिलाते थे कि दार्मिक मामला ऐसा होता है कि हम आप एक थालिम बैठ कर खाएं लेकिन जहां मामला आया बाबरी मस्जित को जनम नुम का तना क्या बुदर खड़ी हुमें इदर खड़ा हो गया ना बहन रही ना भाभाई रहा यहां बराबर बैठें वगर मेरे गाओं में हिंदू मुसल्मान की भावना को यही नहीं ना कि हम दू है यहां जो मुसल्मान है यहां साधे वियाह होता है वो पर दे हम खाते हम पर रसते यहां मतलब दोनौ पार्टियूं में एकदम भाई बंद निर्ट वह है तो हमाई गाओं में तो इस यहां अनि थाम हैं निए हैं सिद्के शिद्राइक आप को बहुत कम मिलेंगे जब तक यहां बाहर के सामाजिकतत नहीं आएंगे तबंगीहां जगड़ा होने कोई सवाल नहीं ना नहीं अजिशटाइम जड़ा जएंगे इस पर अउना होना है कि मैं जंदा को सोचित किया जाता है कि सहर में कर्फ्यू पूरी तरह से लागू कर दिया गया है कोई भी ब्यक्ति कर्फ्यू का उलंगन करता हुआ पाया गया तो उसके खिलाब सबसे सब कारवाई की जाएगी और बल प्रियोग किया जाएगा आम जलता को फुचित किया जाएगा है कि जय में कर्फ्यू पुरी तरह को लाभू कर दिया गया है जारन्यी गुरी यजी घाएगा जारू सेलताओ क़रे लोगरे पिलने्या गार्जी थन्यू 30 अक्तूबर 1990 कार सेवकों को सर्यूपुल से अयुध्या जाने से रोक कर बसों में बैठाया जा रहा है पुलीस की ओर इशारा करते कार सेवकों के नारे गुंचते हैं हिंदू हिंदू भाई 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 बीच में वर्दी कहां से आए मर्दिर भरी बनाएंगे मर्दिर भाई बनाएंगे वर्टियाए बती राम चंदर महराजी कि मुझाएगा वाज आप पीज है लट्षी गोली खाएंगे मुंदर वही बिलाएंगे लट्षी गोली खाएंगे मुंदर वही बिलाएंगे लट्षी खाएंगे अगर हमारे मंदर को ध्वस्त किया है तो जे हमारे माधि पर कलंक है अगर जे बावरी मच्छा रहेगी तो हिंदूं पर जे कलंक हमें अपनी गुलामी याद जलाता रहेगा हम इसों को उठा करेंगे जे गुलामी का चिन है इसे हम खतम करेंगे चाहे खूं से करें चाहे गोलियां से करेंगे हमारे अंदर हम जाएंगे तो मस्धिद भी तोड़ेंगे अगर वो इसको कलंक को अपने मासे पर लगा करके रखना चाहते हैं यह उतरपरदेश की सरकार यह मुलाम सिंग तो वह बना करके इसको उठाकर क्या और कहीं रख लें लेकिन मंदर वही निमान होगा गरब ग्रह पर उपरी मंदर निर्माल अभर लेकर आप पंजाब की तरह से हिंदू हाँ क्यों चलाई है अगर सरकार का यह रवया राध हराद में गौर्ट शहीं बन जाएगा तो यह बड़ी परने की जो इस देश के साथ गजारी करेगा उसका यहीं अंजाम होगा लेकिन अम या खर्म नगरी में आए हैं मंदर का निर्मान करने आए लड़ने नहीं कोई गलत नहीं किया और दिकार है कि जो 70 करोड हिंदू को एक तरफ रख करके 10 करोड मुसल्मानों की इरतलवे चाड़ता फिर रहा है दिकार है ऐसे हिंदू होने पर अच्छा आप कौन से जात के हैं हम हिंदू है खत्री सबसे पहले हिंदू उसके पीसे जात अच्छा उ चाड़ अच्छा ऑफ ग्ैया जैला रहा है इनको पूरा क्यों तो हमारे जगड़ क्यों गछंश ना थाकशा जए अगल क्या करता है न हम पंट रहें एकनला जी करने हैं है यदे कर ना यह है पर हमımızरमा। और कार सेवा के लिए भी आएंगी ने तो आपको मालूम था कि यहां पर कार सेवा भी यह लोग कर रहे हैं राम जन्मु भूल गया और जब हमको कल भी हमने सुना कि परक्रमा लगाएगी तो फिर हम आएगी याने आपको यह मंदिर के और मस्जिद के जगड़े से कोई लेन हम को अरफ नहीं परता कि मस्जिद भी रहा हे हम तो जा कर मंदिर में ठहांगे यहां इनमन रहे हैख आप एी तब घरखे करे अच्छाा अप यह नहीं कह रहे हैं कि मंदिर वहीं बनाएंगे तो आहां तो आफ पने प्रमा को और द्रायों बनाएंगे को अ completa अंतो कुछ पावर की बावर को खेल बावर का खेल बावर का एक ड़का आर्दो निसींदी बावर को फूर नी बावपादी है किसीं दे रिकोन निए ए प्रिवान इस स्वेब ते देखे। स्वयम उची जाती के हिंदू होने के नाते, कई प्रशासकी अधिकारियों की विश्व हिंदू परिशत के प्रतिहम दर्दी छिपी नहीं है। विश्व हिंदू परिशत के उपाध्यक्ष ऐसी दीक्षित जो पहले पुलीस में आई जी थे, अब पुलीस द्वारा दिये गए माइक पर कार सेवकों को संबोधित कर रहे हैं। अब ये अंगोरान अज्या तक्सी में सही रहेगा। ये अंगोरान उरे भारत में फैलेगा। भाषण खत्म होते ही अचानक पुलीस पीछे हट जाती है। कुछी क्षणों में कार सेवक एक बस हथिया कर घेरत बुड़ते हुए मस्जिद की ओर उमर पड़ते हैं। हरती है। रज़ घर लेखिना साल्च में पहो जार भीध प्रवशा हूात्?! कि अब डूप कर दो गूंद्र को तोड़ दिया तोड़ करके हम ने चाह जो पुछ हो जाए लाटियां उठ्टे भी रहे और हम तोड़ते भी रहे आपको ये बुरा नहीं लगता है कि आपने जो करवाई की है उससे लोग की जाने गई अगर यह नहीं करते तो वह जिन्दा रहते है ना इसके बुरा निलगता फिर वह हमारे भाई है लेकिन फिरलियों उसका करने बीड़ा हमने तूहने, जाला हुए बैदता और फूड डुक उसका बोट पर काई ज़िल, जो नहीं उनके लेक बीदाँ है काई को टूह है उनके जाने नहीं कि बढएक कि अगरोन प stata कि दो माझते जह में हैं, कि विल वेह, कि दौन пон inteे, तौन न हमा मझना हैं, कि लिए पॉपञ परून हैं, कि दौन रेश जिए लिए में जा गना हैं, अ हमान रेश में अजंके लेखची कि दौन dece्ड़ में उल्य कि उौन हैं, कि दौन तौन रे को होए apresent ए कि है यूद्धा यूद्धा परके बूरी भर्त की जन्मानस को इसका विरूद करना चाहिए, कि किसी की धार्मिक भावना पर ठेज नहीं पहुंचाना चाहिए, हम किसी के दिर को तोड़े नहीं है, हमारा धर्म ये लाउने करता है, इसे उसको कभी अनमती नहीं देता है, राम का हमारा ये जो आदर्श है, राजिनिति का, वो यही है कि जन्ता सुखी रहे, और जिस तरह से मुख में हम भोजन डालते हैं, पेट को मिलता, सभी अंगों को मिलता, उसी तरह से सारे जन्ता हमारी है, कोई उसमें छोटा, बड़ा, कोई उसमें ऐसा नहीं है, लेकिन उ आदर्शों किसी थी हत्या की गई, मगर आज जो लहर चल रही है हमारे देश में, इस लहर में जो लोग ग्रणा की भाषा बोलते हैं, उनके पीछे ज्यादा लोग चलते हैं, और जो लोग प्यार की भाषा बोलते हैं, जैसे आप बोल रहे हैं, उनके पीछे कम लोग हैं, ऐसा नहीं है यह तो जैसे बार आती है भाठे की तरह से उजब पुभान आता तो उन्हें तमाम पेणगी जाते हैं तमाम मकान डह जाते हैं साटनस्ट हो जाते हैं तमाम परिभान से वेर सेवाय ठुप हो जाती हैं एक दोहा लिखा है आरन कानमी कि हरित भूमित्र संकुल समुझ परही नहीं पंथ जी में पाखंड बाद ते लुप्त भई सत ग्रंथ जब घोर बरशात होती है जितनी घास उग जाती है जो सही राष्टे वो दिखाई नहीं बढ़ते है उसी तरह जिस तरह से पाखंडियों के बाद से सही बात जो है छिप जाती है जैसे कोई आदमी खालिया कोई नसा नसा जब तक उसके सरीर में रहेगा तब तक कोई विक्रियाव कर सकता है पागल भी हो सकता है अटेक भी कर सकता है स्वयम की आत्महत्या कर सकता है यह से मुनमाज होते हैं विचार चिंतन यह सम होती है बाद में लोगों की समझने की सोचने की च्छमता होती है तो आज जो कुछ लोगों में इस तरह की बाते हैं ये एक उनमाद है और जब लोगों को अस्यत सामने आ जाएगी जब लोग जान जाएंगे कि हाँ ये बात गलत कहीं कि हम लोग को गुम्राह किया गया तो अपने ही लोग उसका वहस्कार कर देंगे कि मैं बहुत दुख मैसूज करता हूं तब भी मैं अपने को उतना ही सहीम उतना ही धैर में वापना बना रखा हूं कि तुखान है लेकिन उस तुखान से हम उसे बिचलित नहीं होना चाहिए यह भाठे की तरह से आया और वहाँ कि मंदिर के अंदर हमें जाने ही नहीं दिया जाता है तो मंदिर से हमें मंदिर की मूतिया आगर पीश जाएं तीस दी जाए से बना सकते हैं लेकिन हमारी अगर जनता कड़्या दो हम किसी परकार के मसाला उसमें नहीं लग सकता है और अगर देखिया हमारी इस बस्ती में बहुत से लोगों की जलम भूम हुई है उनको यहां से निकाला जा रहा है अभी यहां ही गाहों से करीब परीब डेड़ से बस्ती है उनको निकाला जा रहा हूं और यह कहीं क्योल राम है उनकी भूम के लिए लोग कितना परेशान है और संख्या भी उसके पीछे दोड़ रही देखियों मैं कियों दोड़ू ताथू देखो जग बवराना सांच कहो तो मारन था वै जूठे जग पतियाना साथू देखो जग बवराना हिंदु कहत है राम हमारा मुसल्मान रह्माना आपस में दो लड़े मरत हैं मर्म कोई नहीं जाना माला पहेरे टोपी पहेरे छाप तिलक अनुमाना बहु तक देखे पीर आलिया पढ़े किताब कुराना करे मुरीद कबर बतलावे उनहु खुदान जाना या विधि हसत चलत है हम को आप कहा वै स्याना कह कबीरा सुनो भाई साधो इन में कौन दिवाना इन में कौन दिवाना साधो देखो जग पौराना साधो देखो जग पौराना